नमस्कार, मैं आशुतोष कुमार और आप देख रहे हैं InKhabar dot com. Polls of polls में आपका स्वागत है। आप जान रहे हैं पांच राज्यों में चुनाव जो वोटिंग थी अब खत्म हो गई है, अब परिणाम का इंतजार है। ग्यारह तारीख को परिणाम आने वाले हैं और अभी जो पोल्स आ रहे हैं, जो different TV channel different agencies के पोल्स आ रहे हैं, वो आपको बता दूं Chhattisgarh में बार बार माना जा रहा था पंद्रह साल से रमन सिंह की सरकार है और वहां एंटी इनकम्बेंसी देखने को मिल सकता है और नई सरकार Congress सरकार बन सकती है। लेकिन अगर most of the survey report की मानी जाए, मोस्ट ऑफ द एजेंसीज की बात मानी जाए, तो यहां पर अभी भी BJP को बढ़त दिखाई जा रही है। आपको बता दें जो न्यूज़ एक्स नेता का जो सर्वे आया है उसमें आपको BJP को तैंतालीस सीटें दिखाई जा रही है और Congress को चालीस सीटें। और अदर्स में आप जान रहे हैं आपको जोगी और बीएसपी ने मिलकर एक गठबंधन बनाया था और माना जा रहा था ये जो गठबंधन है कहीं ना कहीं ये Congress का ही वोट खाएगा। और आपको बता दीजिए वोट शेयर की बात की जाए, परसेंटेज की बात की जाए, न्यूज़ एक्स और नेता के हिसाब से वोट परसेंटेज में भारी बदलाव नहीं देखने को मिला है। आपको BJP को पिछली बार भी इकतालीस परसेंट वोट्स मिले थे और Congress को चालीस परसेंट मिले थे और वही इस बार भी हुआ है, बल्कि सिर्फ अदर्स को जो उन्नीस परसेंट पिछली बार वोट मिले थे वो बढ़कर एक बार इस बार बीस परसेंट हो गए। आपको बता दें बाकी चैनल्स का क्या कहना है। आपको इंडिया टीवी के हिसाब से आपको BJP को बयालीस से पचास सीट, यानी सीधा सीधा सरकार बनाने के करीब है। आपको पैंतालीस नब्बे अब टोटल सीटें हैं और पैंतालीस से थोड़ा सा भी ऊपर होता है वो सरकार बना लेंगी। और Congress को बत्तीस से अड़तीस, जो आप जान रहे हैं पिछली बार Congress को उनचालीस सीटें थी, बत्तीस से अड़तीस यानी नुकसान ही दिखा रहा है इंडिया टीवी। और आपको बीएसपी को छह से आठ सीटें, जो आपको कॉम्बिनेशन आप जान रहे हैं जो जोगी के साथ उन्होंने बनाया उनको छह से आठ सीटें और अदर्स को एक से तीन सीटें का आपको कॉम्बिनेशन दिखा रहे हैं। और टाइम्स नाउ सीएनएक्स के हिसाब से आपको बता दें BJP को छियालीस सीट यानी सीधा सीधा बहुमत दिखा रहे हैं कि सरकार बिना टेंशन के BJP वहां बना लेगी। और Congress के हिसाब से पैंतीस सीटें आपको Congress को वहां आएगी, आपको टाइम्स नाउ सीएनएक्स के हिसाब से, और बीएसपी गठबंधन को सात सीटें। वहीं आपको रिपब्लिक के आपको दो दो सर्वे आया हुआ है, आपको बता दें सी वोटर के हिसाब से वहां पर आपको ये एकलौता सर्वे है जो आपको Congress को बड़ा दिखा रही है। आपको बता दें BJP को पैंतीस से तैंतालीस सीटें और वहीं Congress को बयालीस से पचास सीटें। अगर आप सी वोटर की बात माने तो हो सकता है आपको सरकार बनाने के करीब Congress आपको Chhattisgarh में दिख रही है और आपको बीएसपी को तीन से सात सीटें। और आपको उनका एक और सर्वे है जन की बात, जिसके हिसाब से BJP को चालीस से अड़तालीस सीट यानी सीधा सीधा एक सर्वे में वहां आपको दिखाया जा रहा है कैसे वहां पर आपको BJP बैकफुट पे है और दूसरे में आपको दिखाया जा रहा है कैसे BJP आराम से सरकार बनाने के करीब है। तो Congress को उसमें उन्होंने दिखाया जन की बात के हिसाब से सैंतीस से तैंतालीस और बीएसपी के साथ जो गठबंधन है अजीत जोगी का उससे पांच से छह सीटें। वैसे आपको बता दें जो हंग असेंबली का जो सिचुएशन बनता है इसमें बार बार देखा गया है जब रिजल्ट आए उसके बाद खरीद फरोख्त हो सकता है। आप जानते हैं अजीत जोगी और बीएसपी का गठबंधन है, अगर उनके पास थोड़ी सी भी चाबी सरकार बनाने की चाबी आ गई तो भारी खरीद फरोख्त देख, देखा जा सकता है। तो हम लगातार सर्वे लेकर आ रहे हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल इन खबर को सब्सक्राइब करें।